भाई और बैनों आज मुझे एम्स देवघर में नई सुविधाय सुरू करने का भी मोका मिला है जार्खन में स्वास्त सेवाओं की बहतरी के लिए हम निरंतर काम कर रहे हैं यही जार्खन की धर्ती है जहां से जब रगुवर्दाजी मुख्यमंत्री थे आयुशमान भारत योजना का उद्घाटन प्रारम यही जार्खन से हुआ इस योजना के तहट देश के तीर करोड गरीब मरीशों को मुप्त इलाज मिल चुका है इसमें जार्खन के भी बारा लाग से अधिक बहन भाईयों उन्हों इसका लाब लिया है इन लोगों ने अस्पताल में भरती होकर अपना मुप्त इलाज कराया है आप कल्प ना कर सकते हैं इससे सिर्फ जार्खन के गरीबों को ही चौदा सो करोड रुपिये अगर ये योजना न होती तो उनको अस्पताल के चौदा सो करोड रुपिये का बिल भरना पड़ता आज इस योजना के काराण जार्खन के लोगों के जेब में वो चौदा सो करोड रुपिया बज गया है मेरे भाईयो बेहनों सोचिए इतना पैसा खर्च करके इलाज करने के वज़ाए मेरा गड़ी भाई बेहन तो यही सोचता कि भे कुछ ने करना है थोड़ी तकलीफ होगी अब कितने दिन जीना है भाईयो बेहनों वो दवाही न करवाते घर पे बैठे रहते मेरी माता है तो बताती भी नहीं कि मुझे पीड़ा हो रही है क्योंकि मा को रहता है कहीं बेटे को करज हो जाएगा वो दर्द धिलती रहती लेकिन मा तेरे बेटे पर करज न पड़े तेरा दूसरा बेठा बैठा है तेरी चिंता करेगा लेकिन भाजपा सरकार के योजना गरीब के लिए बहुत बड़ा संबल बन कर आई है आईश्वान भारत योजना की वज़े से जारखन के लोगों को गरीबों को देश के दूसरे बेड़े शहरों के अस्पतालों में भी बहुत मदद मिल रही है यहां देवगर में एंस बनने से भी गरीबों की बहुत बचत होनी वाली है